पाठ दो, Saanp ki Mani। सांपों के बारे में भारत में अनेक मिथक प्रचलित हैं। सांप दूध पीते हैं, सांप बीन की धुन पर झूमते हैं, सांप इच्छाधारी होते हैं, सांप के सिर पर मणि होती है आदि। लेखक Saanp ki Mani के बारे में खोजबीन करता है और वह किस नतीजे पर पहुंचता है, आइए पढ़ें। मैं जब जहाज पर नौकर था तो एक बार Colombo भी गया था। बहुत दिनों से वहां जाने का मन चाहता था, खासकर रावण की लंकापुरी देखने के लिए। कोलकाता से सात दिन में जहाज Colombo पहुंचा। मेरा एक दोस्त किसी कारखाने में नौकर था। मैंने पहले ही उसे खत डाल दिया था। वह घाट पर आ पहुंचा था। हम दोनों गले मिले और Colombo की सैर करने चले। जहाज वहां चार दिन रुकने वाला था। मैंने कप्तान साहब से चार दिन की छुट्टी ले ली। जब हम दोनों खाना खा पी चुके तो गपशप होने लगी। वहां के सीप और मोती की बात छिड़ गई। मेरे दोस्त ने कहा, यह सब चीजें तो यहाँ समुद्र से निकलती ही हैं, आसानी से मिल भी जाएंगी, मगर मैं तुम्हें एक ऐसी चीज दूंगा जो शायद तुमने कभी ना देखी हो। हाँ, उसका हाल किताबों में पढ़ा होगा। मैंने आश्चर्य से पूछा, वह कौन सी चीज है? उसने कहा, Saanp ki Mani। मैं चौंक उठा और बोला, Saanp ki Mani? उसका नाम तो मैंने किस्से कहानियों में सुना है। उसका मोल तो सात बादशाहों के बराबर होता है। क्या सांप की असली मणि? वह गर्व से बोला, हाँ भाई, असली मणि तुम्हें मिल जाए तो मानोगे? मुझे विश्वास न हुआ। वह फिर बोला, यहाँ पचासों किस्म के सांप हैं, मगर मणि एक ही तरह के सांप के पास होती है, उसे Kallia कहते हैं। यह बात तो है कि यह चीज बहुत मुश्किल से मिलती है। पचासों में शायद एक के पास निकले, मगर मिलती जरूर है। मैंने सुना था कि सांप मणि को अपने सिर पर रखता है, मगर यह बात गलत निकली। मेरे दोस्त ने कहा कि मणि उसके मुंह में होती है। मैंने आश्चर्य से पूछा, तो मुंह के अंदर से चमक कैसे नजर आती है? दोस्त ने हंसकर कहा, जब उसे रोशनी की जरूरत होती है तो वह किसी साफ पत्थर पर उसे सामने रख देता है। उस वक्त जरा भी खटका हो तो वह झट मणि को मुंह में दबाकर भाग जाता है। उसकी यह आदत है कि जहां एक बार मणि को निकालता है वहीं बार-बार आता है। मैं आज ही अपने आदमियों से कह देता हूँ और वे लोग कहीं ना कहीं से जरूर खबर लाएंगे।
दो दिन गुजर गए। तीसरे दिन शाम को मेरे दोस्त ने मुझसे कहा, लो भाई, मणि का पता चल गया। मैं झट उठ खड़ा हुआ और अपने दोस्त के साथ बाहर गया। वह आदमी खड़ा था जो मणि की खबर लाया था। कहने लगा, अभी मैं एक सांप को मणि से खेलते देख आया हूँ। अगर आप इसी वक्त चलें तो मणि हाथ आ सकती है। हम तुरंत उसके साथ चल दिए। थोड़ी देर में हम सब एक जंगल में पहुँचे। उस आदमी ने एक तरफ़ उंगली से इशारा करके कहा, वह देखिए, सांप मणि रखे बैठा है। मैंने उस तरफ़ देखा तो सचमुच बीस गज की दूरी पर एक सांप फन उठाए बैठा था और उसके आसपास उजाला हो रहा था। पहले तो मैंने समझा कि शायद जुगनू हो, पर रोशनी ठहरी हुई थी। जुगनू की चमक चंचल होती है, कभी दिखाई देती है, कभी गायब हो जाती है। मैं बड़ी देर तक सोचता रहा कि किस उपाय से मणि हाथ लगे। आखिर मैंने उस आदमी से कहा, मुझसे बड़ी गलती हुई कि बंदूक नहीं लाया, इसे मारकर मणि को उठा लेता। उस आदमी ने कहा, बंदूक की कोई ज़रूरत नहीं साहब, आप थोड़ी देर रुकिए, मैं अभी आया। यह कहकर वह कहीं चला गया। थोड़ी देर बाद वह कुछ हाथ में लिए लौटा। मैंने पूछा, तुम्हारे हाथ में क्या है? उसने कहा, कीचड़। मैंने पूछा, कीचड़ का क्या होगा? उसने कहा, चुपचाप देखिए, मैं क्या करता हूँ। वह चुपके से एक पेड़ पर चढ़ गया और मुझे भी चढ़ने का इशारा किया। मैं भी ऊपर चढ़ा। तब वह डालियों पर होता हुआ ठीक सांप के ऊपर आ गया और एकाएक उस मणि पर कीचड़ फेंक दिया। अंधेरा छा गया। सांप घबराकर इधर-उधर दौड़ने लगा। थोड़ी देर के बाद पत्तियों की खड़खड़ाहट बंद हो गई। मैंने समझा सांप चला गया। मैं पेड़ से उतरने लगा। उस आदमी ने मुझे पकड़ लिया और कहा, भूल कर भी नीचे न जाइएगा, नहीं तो घर तक न पहुंचिएगा। वह सांप यहीं पर कहीं न कहीं छिपा बैठा है। हम दोनों ने उसी पेड़ पर रात काटी। दूसरे दिन सुबह होते ही हम दोनों इधर-उधर देखकर नीचे उतरे। साथी ने कीचड़ हटा दिया। मणि नीचे पड़ी थी। मैं मारे खुशी के मतवाला हो गया। जब हम दोनों घर पहुँचे तो मेरे दोस्त ने कहा, अब तुम्हें विश्वास आया या अब भी नहीं? मैंने कहा, हाँ, सांप के पास से इसे लाया हूँ।
मगर मुझे अभी तक संदेह है कि यह वही मणि है जिसका मोल सात बादशाहों के बराबर है। दरियाफत करने पर मालूम हुआ कि यह एक किस्म का पत्थर है जो गर्म होकर अंधेरे में जलने लगता है। जब तक वह ठंडा नहीं हो जाता, वह इसी तरह चमकता रहता है। सांप इसे दिन भर मुँह में रखता है ताकि यह गर्म रहे। रात को वह इसे किसी जंगल में निकालता है और इसकी रोशनी में कीड़े मकोड़े खाता है। मुंशी प्रेमचंद।